आज मैं आपको अपनी इस वीडियो में फर्स्ट school of psychology यानी कि Structuralism के बारे में पढ़ाऊंगा। फर्स्ट school of psychology यानी कि Structuralism, इसको इंट्रोड्यूस करने वाले साइकोलॉजिस्ट का नाम Wilhelm Wundt था। साइकोलॉजिस्ट ने शुरुआत में conciousness पे स्टडी की और conciousness को दो स्कूल के अंडर हम पढ़ेंगे, एक तो Structuralism, एक functionalism. आज मैं आपको Structuralism के बारे में पढ़ाऊंगा। जैसा कि मैंने बताया, Structuralism को इंट्रोड्यूस करने वाले साइकोलॉजिस्ट का नाम Wilhelm Wundt था। आपको ये याद रखना है, काफ़ी बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। Structuralism स्कूल के अंडर हम Wilhelm Wundt और titchener के बारे में पढ़ेंगे। Wilhelm Wundt Germany से थे और titchener यूएसए से थे। स्ट्रक्चरलिस्ट साइंटिस्ट ने स्ट्रक्चर ऑफ मेंटल एक्टिविटी के बारे में पढ़ने की कोशिश की। ये फंक्शन ऑफ मेंटल एक्टिविटी पे विश्वास नहीं रखते थे। इनका कहना था जो स्ट्रक्चर है हमारी मेंटल एक्टिविटीज़ का, वो ही बेसिकली डिसाइड करता है हमारी conciousness को। अगर हम conciousness को सही से पढ़ना चाहते हैं तो हमें एक पर्सन की स्ट्रक्चर ऑफ मेंटल एक्टिविटीज़ को जानना होगा कि किस तरीके से हमारा ब्रेन फंक्शन करता है। एग्जाम्पल के लिए, जैसे कि एक ड्रॉर के अंदर आपके पास कुछ मेडिसिन्स पड़ी हैं, उन मेडिसिन्स पे कुछ नेम लिखा हुआ है। जो नेम लिखा हुआ है उस नेम के अकॉर्डिंग अलग-अलग फंक्शन होगा हर मेडिसिन का। मगर ये फंक्शन पे नहीं जा रहे, ये उसके स्ट्रक्चर पर जा रही है। मतलब जो मेडिसिन जो है वो किस केमिकल फॉर्मूले से बनाई गई है और आखिर उस केमिकल फॉर्मूले में हम किस तरीके से मॉडिफिकेशन लाकर हम नए तरीके से उसे इन्वेंट या ईजाद कर सकते हैं। तो बेसिकली Structuralism और स्ट्रक्चरलिस्ट साइकोलॉजिस्ट हमारे मेंटल एक्टिविटीज़ के स्ट्रक्चर पर बिलीव करते हैं और हम इस स्कूल में इसी के बारे में पढ़ेंगे। और यही बेसिक डिफरेंस है Structuralism और functionalism में। सन 1879 में Wundt ने first workshop of psychology establish की। इससे पहले psychology फिलॉसफी के अंडर आता था। Wilhelm Wundt पहले ऐसे साइकोलॉजिस्ट थे जिन्होंने psychology को एक नई दिशा प्रदान की, एक सेपरेट सब्जेक्ट के तौर पर इंट्रोड्यूस किया।
इन्होंने अपनी जो लैब थी वो लिपिंज Germany में इस्टेब्लिश की। Titchener इनके स्टूडेंट थे। Wundt ने ही बताया था कि psychology क्या है, स्टडी ऑफ conciousness. मतलब psychology उनके अनुसार एक ऐसा विषय है, एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें हम एक पर्सन की conciossness के बारे में पढ़ते हैं। मतलब शुरुआत में तो जैसे जैसे इस सब्जेक्ट का आगे फर्दर डेवलपमेंट होगा, आप देखेंगे conciossness के अलावा सब कॉन्शियसनेस और अनकॉन्शियसनेस भी इसमें इंक्लूड हो जाएगा। Wilhelm Wundt father of psychology थे। फादर ऑफ एक्सपेरिमेंटल psychology भी Wilhelm Wundt को कहा जाता है, क्योंकि उन्होंने psychology के फील्ड में पहली लैब इस्टेब्लिश की थी, जो कि मैंने आपको बताया लिपिंज Germany में। क्योंकि इन्होंने पहली लैब इस्टेब्लिश की, इसलिए इनको फादर ऑफ एक्सपेरिमेंटल psychology भी कहा जाता है। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि structuralism की शुरुआत करने वाले और उसकी फाउंडेशन रखने वाले Wilhelm Wundt ही थे, इसलिए उनको हम फादर ऑफ structuralist psychology भी कह सकते हैं। स्ट्रक्चरलिस्ट्स ने मतलब Wilhelm Wundt ने conciossness पर फोकस किया। इन्होंने जो सबसे पहला मेथड psychology के अंदर यूज़ किया उसका नाम था introspection method. ये मेथड psychology के फील्ड में फर्स्ट मेथड था, किसी पर्सन की साइक को स्टडी करने के लिए यूज किया गया फर्स्ट मेथड। तो आपको ध्यान रखना है, introspection method is the first method used in the study of psychology. And who introduced it? Wilhelm Wundt introduced introspection method in the field of psychology to study the psyche of person. तो आपको ये ध्यान रखना है। अब introspection method आखिर है क्या, मैं आपको यहाँ पे थोड़ा सा डिटेल प्रोवाइड करूँगा introspection method के बारे में। बाकी हम कंप्लीट डिटेल में हम मेथड्स के अंदर मतलब मेथड्स वाली सब हेडिंग में इसके बारे में कंप्लीट डिटेल में पढ़ेंगे, क्योंकि introspection method यहाँ पे इंट्रोड्यूस हुआ है तो मैं थोड़ा सा आपको डिटेल इसके बारे में यहाँ पर दे रहा हूँ। Introspection method क्या होता है? Introspection method असल में एक व्यक्ति के अपने कॉन्शियस थॉट्स और फीलिंग की एग्जामिनेशन होती है। क्योंकि हम introspection method use ही इसलिए कर रहे हैं कि जो पर्सन है जो भी हमारे पास जो पर्सन है, जो केस है, आखिर उसके साथ प्रॉब्लम्स क्या हैं, उसकी प्रॉब्लम्स को जानने के लिए हम introspection method use करते हैं। introspection method के अंदर वो पर्टिकुलर पर्सन अपने बारे में खुद ही हमें बताता है कि मेरे कॉन्शियस थॉट्स और फीलिंग इस इस प्रकार हैं और मैं इन सब दिक्कतों का सामना कर रहा हूँ। तो साइकोलॉजिस्ट उसको नोट करता है, जो पर्सन है उसके अपने खुद के बयान को नोट करता है और उसके बेस पर हम उसको साइकोलॉजिकल ट्रीटमेंट प्रोवाइड करते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया, introspection method completely rely करता है, मतलब कम्प्लीटली डिपेंड करता है ऑब्जर्वेशन पर। किसकी ऑब्जर्वेशन पर? एक व्यक्ति के खुद के मेंटल स्टेट की ऑब्जर्वेशन पर रिलाई करता है। मतलब कंप्लीट हमारा जो साइकोलॉजिकल ट्रीटमेंट है ये डिपेंड करेगा उस व्यक्ति के मेंटल स्टेट की ऑब्जर्वेशन पर। और अगर हम इसे स्पिरिचुअल कॉन्टेक्स्ट में देखें, क्योंकि psychology को स्टार्टिंग में एक स्पिरिचुअल कॉन्टेक्स्ट में डिफाइन किया गया था, तो हम कह सकते हैं कि ये एग्जामिनेशन है, एक पर्सन की आत्मा का, साउल का एग्जामिनेशन है। तो इस प्रकार जो introspection method है वो एग्जामिनेशन है एक पर्सन के इनर बिहेवियर का, उसके खुद के द्वारा। Introspection means examining the inner behaviour of an individual by oneself. क्योंकि साइकोलॉजिस्ट को इसमें कोई भी एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं करने पड़ रहे, जो केस है उनके सामने खुद आता है और खुद अपने बारे में सब कुछ बताता है, तो इसलिए ये बहुत ही इकोनॉमिकल मेथड है और टाइम इसके अंदर बहुत कम लगता है। मतलब हम ये इकोनॉमिकल भी है और हमारा टाइम भी सेव करता है। Titchener जो कि Wundt के स्टूडेंट थे, उन्होंने हमारी conciousness को बेसिकली तीन पार्ट में डिवाइड किया। उन्होंने introspection method का यूज करते हुए सबसे पहले ये अध्ययन किया कि लोगों के दिमाग में क्या चल रहा है, what is going in people's mind on basis of introspection method. इसके बाद वो इस कंक्लूजन पर निकले कि सबसे पहले हमारे जो इन्वायरमेंट है उसमें जो स्टिमुलस मौजूद हैं उससे हमें सेंसेशन होती है, जिसको हम महसूस करते हैं या फिर ऑब्जर्व करते हैं अपने सेंसरी ऑर्गन्स के द्वारा। सेंसरी ऑर्गन जो कि हमारे पास पांच हैं कुल मिलाकर, हमारी स्किन, टंग, नोज, ईयर और आइज, इनके ज़रिए हम अपने इन्वायरमेंट में मौजूद स्टिमुलस के बारे में स्टडी करते हैं। उसके बाद जो भी स्टिमुलस जिस भी प्रकार का हम महसूस करते हैं उसके बारे में हम इमेजिनेशन करते हैं।
अगर वो पहले से हमारी नॉलेज के अंदर है तो हम उसके बारे में जो भी परसेप्शन क्रिएट की गई थी हमारे द्वारा पहले, उसके बेस पर हम उसके बारे में उसको डिफाइन करते हैं। और अगर वो स्टिमुलस नया है तो हम उसके बारे में जानने की कोशिश करते हैं या फिर हम अपनी इमेजिनेशन के बेस पर उसको डिफाइन कर देते हैं कि ये स्टिमुलस, मतलब ये जो स्टिमुलस है जो भी हमारे इन्वायरमेंट में मौजूद है, उसकी करेक्टरिस्टिक्स के बेस पे इसका नाम ये होगा। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, आप एक गली से जा रहे हैं और आप पे एकदम सडनली एक कुत्ता भौंकता है तो आप एकदम से डर जाएंगे और आपके अंदर डर वाला स्टिमुलस, मतलब एकदम से आपके अंदर डर वाला भाव उत्पन्न होगा। सॉरी, स्टिमुलस तो कुत्ते का भौंकना है, जिसके ज़रिए आपके अंदर जो फीलिंग आई, परसेप्शन आया, वो है डर वाला भाव। वो परसेप्शन किस बेस पे आया? आपकी इमेजिनेशन के बेस पे आया कि आपको वो कुत्ता काट सकता है क्योंकि वो आप पे भौंक रहा है। अब इमेजिनेशन के बेस पर, मतलब जो आपके दिमाग के अंदर जो फियर की भावना उत्पन्न हुई, उसको हमने परसेप्शन से डिफाइन किया, हमने उसको परसेप्शन क्रिएट किया कि जब भी एक कुत्ता भौंकता है हम पे, इसका मतलब वो हम पे अटैक करने वाला है। ये हमारा परसेप्शन है, मतलब उसके बारे में हमारा पूर्ण नियोजित ज्ञान है जिसके बेस पे हमने एक्ट किया। तो इसके साथ फर्स्ट school of psychology यहाँ पर कंप्लीट होता है। हम आगे आपके साथ फिर जुड़ेंगे एक नए school of psychology के साथ, तो हमारे साथ बने रहें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूलें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।